जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे एशिया के जियोपॉलिटिक्स में भारत के एक बड़े कदम के बारे में। भारत ने पाँचों सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को इनवाइट किया है republic Day परेड के लिए। Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, पाँचों को republic Day परेड के लिए न्योता भेजा गया है। पहली बार भारत ने सेंट्रल एशियन देशों को इतना महत्व दिया है। इतिहास में भारत एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो देशों को ही republic Day पर as a chief guest invite करता था, मगर पीएम मोदी ने republic Day के चीफ गेस्ट को भारत की विदेश नीति का एक अहम हिस्सा बना दिया है। इनका कहना ऐसा है कि कहाँ लिखा है कि एक या एक दो ही चीफ गेस्ट हो सकते हैं। अगर हम पूरे ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ के साथ रिश्ता सुधारना चाहते हैं तो सबको इनवाइट कर लो। भारत ने 2018 में 10 के 10 आसियान देशों को republic Day पर इनवाइट कर लिया था और अब 2022 के लिए भारत ने पांचों सेंट्रल एशियाई देशों को इनवाइट कर लिया है। अब इसका क्या लाभ होगा भारत के लिए, आइए बात करते हैं। सेंट्रल एशिया के पांचों देशों का भारत और रूस के साथ स्पेशल रिलेशन है। उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले यूएसएसआर था जो उन्नीस सौ इक्यानवे में बिखर गया तो नए पंद्रह देश निकल कर आए। भारत के यूएसएसआर से अच्छे रिश्ते थे और सेंट्रल एशिया में हमारे लीडर्स का आना जाना था। एशियन इंडिया का यह यहाँ से ट्रेड हुआ करता था सिल्क रूट के माध्यम से। पीएम मोदी ने पावर में आने के बाद एक साल के बाद पांचों सेंट्रल एशिया देशों का विजिट किया। यह करने वाले वह पहले पीएम बने। सेंट्रल एशिया के भारत का ट्रेड बढ़ा रहे हैं। इनके पास नेचुरल रिसोर्स अच्छे हैं, यूरेनियम जिसके में से एक है। भारत भविष्य में काफ़ी सारे न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाने वाला है, तो उसमें ज़रूरत पड़ेगी न्यूक्लियर बनाने में। तालिबान के अफ़गानिस्तान में पावर में आने के बाद इस रीजन में टेररिज्म का भी खतरा बढ़ गया है। उसको काबू में रखने के लिए भारत और सेंट्रल एशिया के देशों का रिश्ता महत्वपूर्ण हो जाता है। भारत अपना कनेक्टिविटी सेंट्रल एशिया के साथ बढ़ा रहा है। दिक्कत की बात यह है कि ये पांचों देश लैंडलॉक्ड हैं और पाकिस्तान भारत और सेंट्रल एशिया के बीच ट्रेड होने नहीं देता। इसका एक उपाय चाबहार पोर्ट है जो भारत और सेंट्रल एशिया के लिए अच्छा है। भारत अश्गाबात समझौते का हिस्सा है, जिसका मतलब भारत का कार्गो बिना रुकावट चाबहार पोर्ट से सेंट्रल एशियन कंट्री में जा सकता है। नेचुरल रिसोर्सेज के लिहाज से भी सेंट्रल एशिया काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ oil, natural gas, copper, uranium ये सब भारत खरीद सकता है। रसिया द्वारा बनाए गए यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन का भी पार्ट भारत बन सकता है। यह एक ट्रेड ग्रुप है जिसके आपस में व्यापार करने में टैरिफ बहुत ही कम हो जाते हैं। अगर भारत और रसिया को साथ रहना है तो व्यापार और बढ़ाना होगा, जो कि अब 10 बिलियन डॉलर से भी कम हो गया है।
भारत ने इन पाँचों देशों के लिए सॉफ्ट लोन पॉलिसी शुरू किया है, जिसमें इन पाँचों देशों को एक बिलियन डॉलर तक लोन दिया जा सकता है। और अगर ग्रांट एड चाहिए तो भी भारत इनको देने के लिए तैयार है। ग्रांट एड मतलब जो पैसा वापस नहीं मिलता। हम अगर किसी देश को ग्रांट एड देते हैं तो एक तरह से उपहार समझ लीजिए, वो पैसा हमें वापस नहीं मिलेगा। इससे आप इस रीजन का इम्पोर्टेंस भारत के लिए समझ सकते हैं। और भारत ने अच्छा कदम लिया है पाँचों देशों को बुलाकर, जिससे हमारे रिश्ते सुधरेंगे और काफ़ी सारे दस्तखत होंगे, समझौते होंगे। जय हिंद।